हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, वेलकम बैक. कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ सब ठीक होंगे, मस्त होंगे और अच्छे से आपने त्यौहार एंजॉय किया होगा। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बनाएँगे कुछ कैंडल्स घर पर ही। तो थंबनेल से तो आपको मालूम पड़ ही गया होगा। तो सबसे पहले मैं अपने घर के काम निपटा देती हूँ। तो क्लीनिंग तो मैंने कर ही दी है मॉर्निंग में और अब खाने की तैयारी भी मैं करके रख देती हूँ। रोटियाँ मेरी यहाँ बाद में बनती है जब शाम स्कूल से आता है, बाकी तैयारी मैं कर देती हूँ। और सब्जी वगैरह मैंने बननी रख दी है और अब मैं कर रही हूँ कुछ मेरा एक्स्ट्रा काम। एक्स्ट्रा काम तो क्या घर वाले मेरे बोलते हैं कि तू कभी भी खाली नहीं बैठ सकती है। तो ये मैंने एक पहले DIY किया था, लकड़ी के टुकड़े पर मैंने ये जो टिन बॉक्स होते हैं ना रसगुल्ले वाले, वो नेल की हेल्प से लगाए थे और अब मैंने इसको उतार दिया। और क्यों उतार दिया बताती हूँ।
तो ये लकड़ी तो मैं फेंक दूँ, देखिए ये बिल्कुल गिर गई थी ना, और ये भूसे वाली लकड़ी थी तो ख़राब हो गई थी, तो इसको तो हम फेंक देंगे। और जो ये बॉक्स थे हमारे, ये देखिए ये बिल्कुल अच्छे हैं, इसके ऊपर ऑयल पेंट मैंने कर रखा है तो ये बिल्कुल सही है। इनको मैं कहीं ना कहीं यूज़ कर लूँगी, प्लांटर के जैसे यूज़ कर लूँगी और कहीं नहीं तो।
तो दीपावली आ रही है दोस्तों, और दीपावली पर जितने दिए और कैंडल्स हम जलाए उतना ही अच्छा लगता है घर जगमगाता हुआ, रोशनी से भरा हुआ। तो ये मेरा एक बॉक्स है जिसमें Diwali से रिलेटेड ही मैंने अपने कुछ DIY रखे हुए हैं। तो इसको मैंने आज निकाल लिया था और मैं चेक कर रही थी। तो इसमें मेरे काफ़ी पहले के जो मतलब कि कुछ दिए हैं, कुछ कार्डबोर्ड से देखिए मैंने बना रखे थे और कुछ DIY तो मैं शान के स्कूल में भी दे चुकी हूँ अभी। तो ये देखिए एक मटकी थी मिट्टी की छोटी सी, और ये ना मेरा फेवरेट DIY है, मैं आपको बताऊँ। और ये कम से कम पाँच साल पहले मेरा बना हुआ था। तो ये बिल्कुल भी देखिए ख़राब नहीं होता। इस पर जो कलर है एक्चुअली ऑयल पेंट है और इसका चेरी कलर है, तो कैमरे में इतना अच्छा आपको दिख नहीं रहा है, लेकिन मतलब कि ये ना बिल्कुल मेरे दिल के करीब है ये मेरा DIY। तो इसको मैं बिल्कुल संभाल कर रखती हूँ। और थोड़ा सा ना जब घर शिफ्ट किया था ना तो ये थोड़ा सा हट गया था, मतलब इसको साथ रखने में तो कुछ इसकी चीज़ें हट गई थी, तो वो बस मैं फिर से लगा रही हूँ इसको, मतलब फिर से रिपेयर कर दिया है। और फेविकोल से चिपक नहीं रहा था और मैंने सोचा कि अब ग्लू गन गर्म करनी पड़ेगी, तो मैंने फेविक्विक से चिपका दिया इसको और ये मेरा हो गया। और ये देखिए जब भी घर में कोई केक आता है, बर्थडे होता है, तो कैंडल्स आती है ना, तो ये इधर उधर ही देखिए गिरती रहती है, तो इनको सबको मैं संभाल कर रख लेती हूँ। और कुछ शान के देखिए लास्ट बर्थडे की भी मेरे पास रखी है, सिक्स और सेवन ईयर्स की, तो इनसे हम बना लेंगे आज कैंडल्स। तो इस तरीके से अगर आपके पास भी कोई बची कुची कैंडल्स होती है ना जैसे, तो उनका यूज़ कीजिए और घर पर कैंडल्स बना सकते हैं। तो मैंने एक हैवी बॉटम का आप कोई भी बर्तन लीजिए और उसमें आप या तो डायरेक्ट भी डाल सकते हैं या फिर डबल बॉयलर प्रोसेस से भी आप इसको पिघला सकते हैं। तो जो गैस की फ्लेम है उसको बिल्कुल धीरे हमें रखना है और इसको चलाते हुए जाएँगे। और आपके पास अगर असेंशियल ऑयल है तो आप वो भी डाल सकते हैं कुछ ड्रॉप्स तो ये सेंटेड कैंडल हमारी बन जाएगी खुशबू वाली। लेकिन मेरे पास अभी था नहीं। और फिर इसको अगर आपको कलर भी देना है तो आपके बच्चों के जो क्रेयन होते हैं छोटे मोटे टूटे हुए, वो इसमें डाल सकते हैं तो आप अपना कलर भी बना सकते हैं। और इसमें से ये जो एक्स्ट्रा धागे वगैरह थे वो सब मैंने निकाल दिए हैं। इस तरीके से दोस्तों हम है ना बिल्कुल आसानी से घर पर कैंडल्स बना सकते हैं और बिल्कुल देखिए फ्री का जुगाड़ है, कुछ भी मैंने खर्चा इसमें नहीं किया है। तो ये मटकी वाली कैंडल्स देखिए मैंने पहले बनाई थी और इसको जलाती थी ना तो बिल्कुल ये मतलब आधी हो गई थी तो इसको आज मैंने फिर से फिल कर दिया है। और वैसे तो मार्केट में विक आती है कैंडल्स बनाने की, लेकिन मैंने वो भी नहीं परचेज कर रखी। जो मोटा धागा आता है ना हमारा सिलाई में जो हम यूज़ करते हैं मोटे वाला थ्रेड्स, वो मैंने ले लिया है और इसको बस इस तरीके से मैं इसके अंदर डाल दूँगी। तो किसी भी आप हेल्प ले लीजिए, कोई पेन ले लीजिए, कोई भी, या फिर लंबी सी रस्सी वो ले लीजिए, सॉरी लकड़ी ले लीजिए और इस तरीके से हम इसको लगा देंगे। और थोड़ा सा बचा हुआ था तो मेरे पास एक दिया रखा था पेंट किया हुआ, तो मैंने उसमें भी ये अपना वैक्स डाल दिया है। और ये जो बर्तन है हमारा, साथ के साथ हम इसको साफ़ कर देंगे, वरना तो बाद में इसको साफ़ करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो स्टील वूल की हेल्प से रगड़ कर मैं इसको तुरंत के तुरंत साफ़ कर दूँगी। और उसके बाद जब ये हमारा वैक्स है ना फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट जब बैठ जाए, मतलब कि सेट हो जाए, तो उसके बाद मैंने लिया है, ये मेरे पास डस्ट रखा था, ग्लिटर पाउडर जिसको हम बोलते हैं, गोल्डन कलर का, वो मैंने लिया है और ऊपर से थोड़ा थोड़ा स्प्रिंकल कर दिया है। तो जो दिए में था वो तो देखिए थोड़ा वैक्स था ना, तो वो तो जल्दी से बैठ गया था, लेकिन अभी जो हमारी मटकी वाले हैं वो अभी बैठा नहीं है, तो इसमें मैं बाद में डालूँगी। और दिए में देखिए इस तरीके से हमने ये गोल्डन डस्ट डाल दी है, तो देखने में थोड़ा अच्छा लगता है। और देखिए दोस्तों DIY के साथ साथ अपने घर के काम भी निपटाने होते हैं। तो शाम हो गई थी तो मुझे चाय बनानी थी और हस्बैंड अभी घर पर ही है तो वो सोकर उठ गए थे, तो उनके लिए चाय बननी रख दी है मैंने तब तक। अब चाय तो देखिए दोनों ही पियेंगे, उनके लिए नहीं, अभी सोकर उठे हैं इसलिए मैं अभी बना रही हूँ। तो अभी मैं कपड़ों को भी सेट कर दूँगी, मैंने प्रेस करके तो रख दिए थे, फोल्ड भी कर दिए थे जो रखने के थे, तो इन सबको सेट कर दूँगी, तब तक मेरी चाय भी उबलती रहेगी। तो देखिए जो चीज़ें हमें पसंद होती है ना वो हम कर ही लेते हैं कैसे भी टाइम निकाल कर। लोग कई मेरे पास कमेंट भी आते हैं आप ये सब कैसे कर लेते हो, इतना DIY भी करते हो, घर का काम भी करते हो, घर भी इतना साफ रखते हो बिना मेड के। तो देखिए जो चीज़ें हमें अच्छी लगती है हमें वो ज़रूर करनी चाहिए, टाइम उनके लिए अपने आप ही निकल जाता है। तो इस तरीके से घर को मैनेज तो करना ही पड़ता है। देखिए DIY करती हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि घर के काम मेरे कोई और आके करेगा। कहने का मतलब ये था दोस्तों, जो चीज़ें हमें पसंद होती है ना उसके लिए समय हमारा निकल ही जाता है। तो देखिए घंटे तो चौबीस है मेरे पास भी और आपके पास भी। और देखिए बातों बातों में मेरी चाय ना कहीं जल जाए, तो चाय मेरी बन गई है, चाय पी लेते हैं पहले और उसके बाद मैं आपको आगे का दिखाती हूँ हमारी कैंडल कैसी बनी है।
तो मेरे सभी जो कैंडल्स है देखिए अभी बन करके तैयार हो गई, ये दिए में मैंने डाली थी। तो इस तरीके से देखिए आप भी कोई भी आपके पास बर्तन हो ना उसमें आप बना सकते हैं। ये मटकी वाली भी देखिए, और इसमें ना थोड़ा सा ये मुझसे हिल गई थी तो साइड से थोड़ी सी ये ख़राब हो गई है यहाँ। और एक्स्ट्रा जो आपको ऊपर से धागा दिख रहा है उसको आप कट भी कर सकते हैं। और इन सबको ना मैं सिर्फ दीपावली के टाइम ही जलाऊंगी, अभी सब आपको जला के नहीं दिखाऊंगी। और ये छोटी छोटी जो पेंट की शीशियाँ होती है ना खाली हो जाती है, तो उनमें भी ये मैंने पहले बना ली थी।
फ्रेंड्स आज तो हमने जो कैंडल बनाई बिल्कुल वेस्ट चीजों से ही बनाई है जो हमारे घर पर छोटी मोटी बची रहती है। लेकिन जो नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगी ना उसके लिए देखिए मैंने ये वैक्स मंगवा कर रखा हुआ है, तो बिल्कुल जो मार्केट में मिलती है हमें महंगी महंगी वैसे ही हम सुंदर सी कैंडल बनाएंगे। तो प्लीज स्टे कनेक्टेड, ओके। और आज का वीडियो मैं यहीं पर खत्म करती हूँ। बाय।